HELLO ALL, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो हमारी रीडिंग है ये रहने वाली है आपके पर्सन के लिए। देखेंगे कि वो सोने से पहले आपके बारे में क्या कुछ सोचते हैं, ठीक है। इस टॉपिक पे जो है हम रीडिंग कर रहे हैं और जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, डिटेल रीडिंग करेंगे हम, ठीक है। डिटेल रीडिंग वही बीस से बाईस मिनट की रीडिंग होगी हमारी, ठीक है। तो वो रीडिंग करेंगे हम, क्योंकि आप लोग को डिटेल रीडिंग, रात वाली रीडिंग, डिटेल रीडिंग पसंद होती है। तो मैंने सोचा कि चलो शॉर्ट रीडिंग तो हम देते ही हैं, डिटेल रीडिंग भी दे देते हैं <laughs> है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। और इसके साथ ही आप सबसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप लोग मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। दूसरे चैनल कौन सा? स्वाद विद स्वाति को। आप लोग उस चैनल पे बिल्कुल भी फोकस नहीं कर रहे हो। खाना नहीं खाना अच्छा लगता आप लोगों को, फूडी नहीं हो हो ना? मुझे पता है आप लोग बहुत फूडी हो। तो आप लोग जो है उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। और उस पर भी मैं जो है ना कुकिंग करती हूँ, तो कुछ कुछ रेसिपी जो है ना आपसे शेयर करती हूँ। तो आप लोग मेरे उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे साथ जो है दिन भर <laughs> कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ सीखते रहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग। देखते हैं कि आपके पर्सन जो हैं क्या सोचते हैं आ, सोने से पहले, ठीक है। तो करते हैं स्टार्ट। ओके, सो ये रही, मैं आज इस कार्ड का यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। देखते हैं, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। जो भी मेरे व्यूअर देख रहे हैं उनके पर्सन रात को सोने से पहले उनके बारे में क्या सोचते हैं, प्लीज़ गाइड मी। और आपके पर्सन का कुछ लव मैसेज भी देखेंगे हम, ठीक है। तो टेंशन ना लो, ठीक है। देखते हैं, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। और आप लोग चैनल को भी, इस चैनल को भी सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं कर रहे हो, हम्म अपनी सिस का बिल्कुल भी ध्यान नहीं है आपको। चलो, queen of cups, queen of cups, okay, आप क्वीन हो उनके लिए। हम्म आजा बहारों की मलिका, गाना सुना है आप लोगों ने? सुनना, मुझे चैनल हो रहा है ये। <laughs> Please guide me. Eight of swords, hmm okay, the chariot, hmm क्या सोचते हैं वो हर रात आपके बारे में? देखते हैं। Eight of cups, okay, The sun, wow. और देखते हैं cards. King of Pentacles, okay. So इनको मैं रखती हूँ साइड में ताकि जो है हमारे कार्ड्स और भी निकले और उस कार्ड का भी मैं यूज़ करूँगी, ठीक है। तो देखते हैं और क्या कार्ड्स हैं। Queen of Wands, very nice. मौसम बदल जाए दिल का। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, ओके। चलो मैं साइन भी बता दूंगी आपको, टेंशन नहीं लेना। फोर ऑफ वैंड्स, ठीक है। अब मैं कार्ड्स नहीं निकालूंगी, कार्ड्स जो है मैं दूसरे डेक से निकालूंगी। Ten of Pentacles, bottom of the deck, ठीक है। तो यहाँ पे आ, क्या कार्ड्स मुझे बताते हैं, आपके जो कार्ड्स हैं आ, मुझे ये बता रहे हैं कि आ, आपके जो पर्सन हैं, ठीक है, आपके जो पर्सन हैं आ, किस साइन के हैं आ, ये मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पे आ, साइन जो है मेरे पास कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस अगेन, यहाँ पे एरीज, लियो, सैज है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, ठीक है। तो सारे ही एलिमेंट्स हैं, सारे ही साइन अवेलेबल हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे कार्ड्स ये बता रहे हैं, ठीक है। तो आ, मुझे आ, यही दिख रहा है आपकी रीडिंग में, आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं। पहले तो आप बेहद खूबसूरत हो, क्वीन हो आप, ठीक है। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड आया है, बेहद खूबसूरत हो, बहुत मैच्योर हो, ऐसे पर्सन हो आप जो उनकी लाइफ में एक कहते हैं ना कि उगता हुआ सूरज है ना, यहाँ पे आप उनके लिए वो हो, आप उनके लिए वो हो जो कोई और नहीं है, ठीक है। आप एक क्वीन हो, आप एक रानी हो, उनके दिल में, उनके दिल में जो है आपकी एक ख़ास जगह है, है ना, जो आपकी जगह को कोई और नहीं ले सकता, ठीक है। आप एक मदर की क्वालिटी रखते हो, मतलब कि आप हो सकता है कि मैरिड हो सकते हो, आपके पर्सन मैरिड हो सकते हैं या हो सकती हैं, क्योंकि यहाँ पे दोनों मुझे कार्ड्स आए हैं, किंग भी है क्वीन भी है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये कार्ड्स हैं और यहाँ पे आपके पर्सन आपके बारे में सोचते हैं कि आप बहुत प्यार करने वाले हो, इमोशनल बहुत हो, इमोशनल फूल बनते हो आप, है ना, इमोशनल बहुत ज़्यादा हो आप। यहाँ पे मुझे ये नज़र आता है कि आपके जो पर्सन हैं यही सोचते हैं कि आप प्यार का सागर हो। देखो आपके अंदर जो है एक आ, माँ जैसे अपने बच्चे को प्यार करती है, उस तरह से आप अपने पर्सन को प्यार करते हो, ठीक है। आपके पर्सन ऐसा सोचते हैं आपके बारे में, आप बहुत ही पॉजिटिव वाइब देते हो अपने पर्सन को। यहाँ पे ऐसा ऐसा नज़र आता है कि आपके रिलेशनशिप में अगर कुछ बिगड़ जाए, ठीक है, आपके पर्सन ही आपको जो है थोड़ा बहुत बोल देते हैं तो आप थोड़े टाइम के लिए ठीक है आपको बुरा लगता है, लेकिन फिर जो है ना आप इनके पास जाते हो, इनसे बोलते हो कि नहीं छोड़ो जाने दो, ठीक है मुझसे गलती हुई, मुझे माफ़ करो, ठीक है, आपकी गलती रहे या नहीं रहे लेकिन आप बोलते हो कि ठीक है चलो ठीक है आ, मैं मान लेता हूँ या मान लेती हूँ, ठीक है, क्योंकि आपको उस पर्सन को खोना नहीं है, ठीक है। तो आपके पर्सन ऐसा सोचते हैं कि उसकी गलती रहे या नहीं रहे, वो मैं कहूँगा तो वो मान लेगी, है ना। तो इस तरह का एनर्जी है आपके कार्ड्स में। इसके अनुसार से यहाँ पे क्वीन भी है, दो क्वींस हैं मेरे पास, हो सकता है कि आप लोग दोनों सेम जेंडर सेक्स भी होगे, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स मुझे बताते हैं कि आप बहुत हार्ड वर्किंग हो, यहाँ पे आ, समय गंवाना आपको पसंद नहीं है, जो भी करते हो बहुत जो है अच्छे तरीके से करते हो। यहाँ पे कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं। एक होता ना कि आपको झूठ से नफ़रत है, ठीक है, आपके जो पर्सन है ये आपके बारे में सोचते हैं कि इसको झूठ से बहुत नफ़रत है, अगर इसके सामने कोई झूठ बोले ना उसका तो <laughs> कल्याण ही कर देगा ये, या कल्याण ही कर देगी ये, है ना। तो इस तरह की एनर्जी है यहाँ पे। आपके पर्सन ये भी सोचते हैं आपके बारे में कि आप जो हो ना, आ, देखो एट ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है, आप बहुत दुखी हो, बहुत दर्द में हो। आपके पर्सन ये भी सोचते हैं कि आप तकलीफ़ में हो, आप इनके लिए तड़प रहे हो, इनके लिए तरस रहे हो, ठीक है, इस तरह भी है वो आप, ठीक है, क्योंकि आपको जुदाई बर्दाश्त नहीं होती, ठीक है, इस पर्सन से इस पर्सन से आप बात नहीं करते हो तो आपको जुदाई बर्दाश्त नहीं होती। आपके पर्सन ये हमेशा सोचते हैं और ये आज भी सोच रहे हैं कि मेरे कारण से उसको दुख मिल रहा है, तकलीफ़ मिल रही है, है ना। तो एट ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है, ठीक है। इसके साथ ही मैं देखूँ the chariot का कार्ड, the chariot भी मुझे कार्ड्स बता रहे हैं कि आ, देखो मैंने जैसा कि पहले कहा आपको, मैं एट ऑफ सॉर्ट्स के कार्ड को और अच्छे तरीके से बताना चाहूँगी, आपकी एनर्जी को बताना चाहूँगी। यहाँ पे आपने आ, मैंने पहले भी कहा कि आप बहुत मासूम हो, यहाँ पे आ, कहते हैं ना कि आ, आप प्यार का सागर हो, है ना, प्यार का सागर। तो आपके जो पर्सन हैं आपके बारे में यही सोचते हैं कि आप जितना अपने रिलेशनशिप में या किसी पर्सन के लिए आप जितना करते हो उतना आपको मिलता नहीं है, ठीक है। आपके पर्सन ये सोचते हैं आपके बारे में, और ये पर्सन ये भी सोचते हैं कि मेरे कारण से भी उसको काफ़ी दुख मिला है, काफ़ी तकलीफ़ मिली है, काफ़ी वो डरी डरी सी रहती है या रहता है, ठीक है। तो इस तरह की एनर्जी है। इसके साथ ही आ, मैं देखूँ तो कार्ड्स मुझे ये भी बता रहे हैं कि the chariot का कार्ड मुझे क्लियर बता रहा है कि आपके जो पर्सन हैं आपके बारे में ये सोचते हैं कि आप बहुत ही एक सक्सेसफुल पर्सन हो, बहुत ही बहुत ही अच्छी एनर्जी है आपकी, बहुत ही अच्छी वाइब्रेशन है आपकी, ठीक है। आप ऐसे पर्सन हो जैसे होता ना कि किसी भी चीज़ को कंट्रोल करना है ना, कंट्रोलिंग पर्सन हो आप। अगर कहीं कुछ मामला बिगड़ा हो, आपकी फैमिली का हो, आपके लव वन का हो, है ना, तो आप उसको बहुत अच्छे से संभालने की कोशिश करते हो, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ये भी नज़र आता है कि थोड़ा सा जो है ना ईगो, ठीक है, थोड़ा सा ईगो भी है आप में, आपके पर्सन ऐसा सोचते हैं आपके बारे में कि थोड़ा सा ईगो भी है, हम्म कभी कभी उसका ईगो बढ़ जाता है, ठीक है। तो ऐसा है, काफ़ी आपकी लाइफ में आपने बहुत ज़्यादा ट्रैवल किया है या आपको ट्रैवल करना पसंद है, आपके पर्सन ये ऐसा सोचते हैं। और आपके पर्सन ये भी सोचते हैं कि वो मुझसे बात करना चाहती है, मेरे नेक्स्ट एक्शन का वेट कर रही है या कर रहा है, ठीक है। इस तरह की भी एनर्जीज हैं यहाँ पे जो कि बताते हैं कि आप इनका वेट कर रहे हो, ठीक है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे एट ऑफ कप्स का भी कार्ड है मेरे पास, जो कि बताता है कि आपके जो पर्सन हैं काफ़ी कंफ्यूज, इनको ऐसा दिख रहा है जैसे कि आप काफ़ी कंफ्यूज हो रहे हो शायद इनके आ, किसी बात को लेकर के, किसी ऐसी सिचुएशन को लेकर के, इनके मन में जो ख्यालात आ रहे हैं, जो सिचुएशंस आ रही हैं, उसको लेकर के आप थोड़ा सा जो है ना, मुझे यहाँ पे आपके पर्सन ऐसा सोचते हैं कि ये थोड़ा कंफ्यूज रहती है कि इसको वेट करना चाहिए या मूव ऑन करना चाहिए, है ना। तो आपके बारे में ऐसा पर्सन आपके सोचते हैं। कभी कभी आपके पर्सन ऐसा भी सोचते हैं कि उसको लगता है कि मैं उसकी लाइफ में वापस नहीं आऊँगा, तो वो मूव ऑन कर जाए, है ना। तो आपके पर्सन आपके बारे में यही सोचते हैं कि वो अपने मेरे आ, मेरे सिचुएशन से वो परेशान हो चुकी है, ठीक है, और यहाँ पे वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के बारे में भी सोचती है, ठीक है। यहाँ पे मुझे यही नज़र आता है। और यहाँ ऐसा भी कार्ड्स मुझे बताते हैं कि आज आप जो है ना अपने पास्ट को याद करके thanks बोलते हो, है ना। आ, मतलब कि एक होता है ना कि हाँ हमारा पास्ट बुरा गुजरा है और उससे हमने बहुत कुछ सीखा है, बहुत सारे एक्सपीरियंस रहे हैं हमारे, ठीक है, अच्छे रहे हैं, बुरे रहे हैं, तो आप उन सारे सिचुएशंस को thanks बोलते हो, ठीक है। Thanks बोल करके आगे बढ़ना आप ज़्यादा पसंद करते हो। आपके पर्सन जो है ना ये सोचते हैं आपके बारे में, ठीक है। आ, और यहाँ पे the सन का कार्ड है। यहाँ पे आप ऐसे पर्सन हो, अंधेरे को उजाले में तब्दील कर देना। मैंने कहा है कि आप काफ़ी कंट्रोलिंग हो, है ना। तो ऐसे पर्सन, ऐसी एनर्जी है आपकी कि आप सब चीज़ चेंज कर सकते हो द सन के कार्ड से, ठीक है ना। आप सपने बहुत देखते हो, आपके सपने बहुत हैं इस रिलेशनशिप के लिए, इस पर्सन के लिए, ठीक है, जो कि आपको साकार करने हैं, जो कि आपको साकार करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स मुझे यही बताते हैं कि आपके जो पर्सन हैं आ, आपके लिए काफ़ी सपने देखते हैं और आप भी उनके लिए काफ़ी सपने देखते हो। ये काफ़ी कुछ सोचते हैं। यहाँ पे तो मुझे मैरिज दिख रहा है, आपने मैरिज के सपने देखे हैं इस पर्सन के साथ। इस पर्सन का मुझे लग नज़र आता है कि आपने बच्चों तक की प्लानिंग <laughs> कर ली थी। तो यहाँ पे वो पर्सन सोचते हैं कि हाँ हमारे बच्चे, हो सकता है कि आपके बच्चे भी हों, है ना। तो यहाँ पे कुछ इस तरह की एनर्जी है। और यहाँ पे आपके पर्सन थोड़ा सा मुझे ईगो में नज़र आते हैं, ठीक है। आपके पर्सन ऐसा सोचते हैं कि आ, मैं एक्शन नहीं लेता हूँ, मैं आ, उसके लिए कुछ नहीं करता हूँ, तो वो ये सोचती है कि मैं उससे प्यार ही नहीं करता, मेरे दिल में उसके लिए फीलिंग्स ही नहीं है। आ, तो ये पर्सन थोड़ा सा जो है ना उस चीज़ को लेकर के, उस चीज़ के बारे में सोच करके थोड़ा सा इनको ये लगता है कि अरे Uh, क्या मैं मैं ही इस इस इसकी ये ये सिचुएशन का मैं ही खुद ज़िम्मेदार हूँ, है ना। तो आपके पर्सन ऐसा सोचते हैं आपके बारे में, ऐसी थिंकिंग है इनकी कि जो भी इसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, जो भी सिचुएशन को ये फेस कर रहा है या कर रही है, इसका ज़िम्मेदार सिर्फ मैं हूँ। तो अपने आप को ये ज़िम्मेदार मानते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे ये पर्सन अपने आप को ज़िम्मेदार मानते हैं। और यहाँ पे कार्ड्स बताते हैं कि आपके जो पर्सन हैं काफ़ी यहाँ पे ये सोचते हैं कि मैं इसको इम्प्रूव करूँगा, मैं इस जो कंडीशन है, जो ये दर्द है, जो ये तकलीफ़ है, मेरी वजह से जो मेरा पर्सन दर्द और तकलीफ़ झेल रहा है, मैं इसको इम्प्रूव करूँगा, ठीक है। और मैं अपने वर्क के साथ साथ मैं अपने प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ मैं अपने जो है लव लाइफ पे भी थोड़ा फोकस करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो आपके पर्सन ऐसी थिंकिंग रखते हैं आपके लिए, आपके बारे में जो है ना ये हर रात को सोने से पहले ये सारी चीज़ें सोचते हैं कि आप क्या हो क्या नहीं हो, आपने आपका इनके साथ कैसा टाइम बीता है, है ना। तो वो आपके पर्सन जो है ना ज़्यादा थिंकिंग करते हैं। ये पर्सन ये भी सोचते हैं कि आपने बहुत कुछ किया है, बहुत एफर्ट्स डाले हैं, आपने जितना एफर्ट्स डाला है इस रिलेशनशिप में उतना आपको इस पर्सन से नहीं मिला है। आपके पर्सन बहुत अच्छे से जानते हैं, ठीक है। और देखो इनकी एक्सपेक्टेशंस, इनकी ख्वाहिशें आपने पूरी करती करते जो है ना अपनी ख्वाहिशों को आप भूल गए थे। इस पर्सन को ये भी एहसास होता है। अब आपके पर्सन को एहसास होता है कि थोड़ा सा जो है ना मुझे भी यहाँ पे रिलेशनशिप पे वर्क करना चाहिए, ठीक है। अपने रिलेशनशिप को अच्छा बनाने के लिए मुझे भी थोड़ा सा जो है ना यहाँ पे ट्रस्ट करना चाहिए, उस पर थोड़ा सा टाइम देना चाहिए उसको। यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले मुझे थोड़ा सा वर्क करना पड़ेगा अपने आप पे, अपने फीलिंग्स पे, अपने सिचुएशंस पे, है ना। तो आपके जो पर्सन हैं काफ़ी कुछ थिंकिंग करते हैं आपके बारे में रोज़ रात को, ठीक है, सोने से पहले। फोर ऑफ वैंड्स का भी कार्ड मुझे क्लियर बताता है कि आपके जो पर्सन हैं आपको देखो आ, देख यहाँ पे क्लियर है ना कार्ड्स कि आपके जो पर्सन हैं आपके लिए शादी के सपने देख रहे हैं। आपके पर्सन जो है हर रात को सोने से पहले यही सोचते हैं कि आ, मेरी शादी उसके साथ हो जाए, है ना, हम दोनों साथ में आ जाएं, हम दोनों की ख्वाहिशें जो है ना एक दूसरे के साथ हैं, हम दोनों इस बंधन में बन जाएं, है ना। तो एक एक होता है ना कि हाँ मेरा पर्सन है तो मैं क्या करूं क्या नहीं करूं, कैसे सिचुएशन को हैंडल करूं। तो थोड़ा सा जो है ना यहाँ पे मुझे नज़र आता है कि आपके पर्सन काफ़ी पॉजिटिव हो रहे हैं इस रिलेशनशिप के लिए और काफ़ी कुछ सोच भी रहे हैं, फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है ना। मुझे तो कार्ड से ही बताते हैं कि आपके जो पर्सन हैं आपके बारे में सोच करके ये मैरिज का प्रपोज़ल वगैरह के बारे में भी सोच रहे हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है आप दोनों का, तो आपके पर्सन आपसे मिलने के बारे में ये हर रात को सोने से पहले सोचते हैं, ठीक है। चलो और कार्ड्स देखते हैं क्या है। प्लीज यूनिवर्स गाइड मी। <laughs> मैंने कहा है कि ये पर्सन जो है ना आपकी तरफ बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं। देखो यहाँ पे हर रात को सोने से पहले जो है आपके जो पर्सन हैं ये यही सोचते हैं कि मैं उसके पास जाऊंगा, उसके सामने प्रपोज़ल रखूंगा, एक बहुत ही रोमांटिक तरीके से, बहुत ही रोमांटिक वे में मैं उसको प्रपोज़ल देना चाहता हूं, उसके सामने मैं अपने शादी का प्रस्ताव रखना चाहता हूं कि हाँ will you marry me, है ना, will you marry me. आपके पर्सन काफ़ी रोमांटिक मुझे नज़र आते हैं। हम्म आपके जो पर्सन हैं यहाँ पे ये नज़र आ रहे हैं मुझे बहुत ही अच्छे तरीके से आपको प्रपोज़ करते हुए। ये सोचते हैं, ये प्लानिंग करते हैं कि हाँ मुझे जो है ना उसकी तरफ जाना चाहिए, उसकी तरफ एक्शन लेना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे ये नज़र आ रहा है। ओके, यहाँ पे आ, मैं देखूँ तो सेम जेंडर सेक्स, मैंने जैसा कि कहा कि आप लोग सेम जेंडर सेक्स भी हो सकते हो। तो यहाँ पे कुछ लोग यहाँ पे फाइनेंशियली, इमोशनली, मेंटली डिप्रेशन में हैं, डिस्टर्ब हैं। आपके पर्सन आपके बारे में यही सोचते हैं कि उसके अभी जो हालात हैं वो सही नहीं है, ठीक है, आ, वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा लॉस में जा रहा है या जा रही है, ठीक है। अपने वर्क पे, अपने करियर पे फोकस न करने की वजह से उसका जो है करियर है, उसकी लाइफ बर्बाद हो रही है, ठीक है। इसलिए भी आपको इमोशनली, मेंटली सपोर्ट करने के लिए भी जो है ना आपके पर्सन आपके बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। ओके, देखो इमोशनल फ्रीडम का कार्ड भी आ गया। तो यहाँ पे जो कार्ड्स हैं वो बताते हैं कि आपके जो पर्सन हैं आपके बारे में यहाँ पे यही सोचते हैं कि हाँ चलो आ, मैं जो है अपने पर्सन के साथ जो है ना टाइम स्पेंड करूँगा, उसको अच्छा फील करवाऊँगा और तब जो है ना हम दोनों का रिलेशनशिप काफ़ी बेहतर होगा, काफ़ी अच्छा हो जाएगा, है ना। तो आपके पर्सन आपके लिए पॉजिटिव थिंकिंग में ही है, ठीक है, निगेटिव थिंकिंग मुझे नज़र नहीं आ रही है। और पता है आप लोगों को, मैंने आप अपना कमेंट बॉक्स बंद किया है, फिर भी एक लेडी है रितु सिंह नाम की, वो बहुत पहले से ही जो है मेरे दूसरे चैनल पे कमेंट करती थी, ठीक है। तो मैंने ध्यान नहीं दिया था, लेकिन आज मैंने कमेंट पढ़ा, ठीक है, बहुत बहुत गंदा कमेंट था, ठीक है। अच्छा किया था कि मैंने जो है ना अपना ये चैनल पे कमेंट बॉक्स मैंने बंद किया है उन्हीं घटिया लोगों की वजह से, ठीक है, ताकि वो अपने घटिया सोच और घटिया थिंकिंग जो है ना हमारे चैनल पे ना अपने जो है थोपे, है ना, इसलिए मैंने कमेंट बॉक्स बंद किया है, ठीक है ना। तो बहुत ही घटिया सा कमेंट था, ठीक है ना, आ, हम लोग इंडियंस के ऊपर, ठीक है, तो मुझे बहुत बुरा लगा। आ, हम किसी देश के बारे में बुरा नहीं बोलते हैं, हम सिर्फ रीडिंग्स करते हैं, और ये लोग पता नहीं क्या दिखाना चाहते हैं। आप लोग मतलब कि हम इंडियंस के बारे में ही जो भी बोला था बुरा था, ठीक है। और मतलब कि क्या कहूँ मैं, कोई शब्द नहीं है उस लेडी के लिए, किसी कैसी थिंकिंग है, है ना। तो ऐसे ऐसे लोग हैं अजीब, जो दूसरे प्लेनेट से आए हैं मुझे तो लगता है, है ना। तो उनकी थिंकिंग कुछ इस तरह की एकदम से बकवास, जिस भी देश की होंगी वो उस देश के भी जो है ना आ, वो कह सकते हैं कि वफादार नहीं होंगी। <laughs> चलो ठीक है, रितु सिंह नाम था, मुझे तो लगता है कि इंडियन ही थी, बट जाकर के वहाँ शिफ्ट हो गई होगी, जिस भी देश की होगी वो। चलो और कार्ड्स देखते हैं कि आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं। Please guide me. सो मैं यहाँ पे मैसेजेस निकाल रही हूँ आपके पर्सन के। देखो आ, कुछ लोग आ, ये भी कहेंगे कि मैं बदनाम करना चाह रही हूँ उस लेडी को, मेरा कोई ऐसा मोटिव नहीं है, आपके सोच के ऊपर डिपेंड करता है। मैंने बस बताया है कि कमेंट बॉक्स बंद करने का रीज़न बस यही लोग हैं जो घटिया घटिया अपनी थिंकिंग और अपने सोच को दिखाते हैं, जिसकी वजह से मैं नहीं चाहती कि मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स पे इसका कुछ असर हो, है ना। तो इसके लिए मैंने बंद रखा है, ठीक है। चलो, मुझे पता है मुझे बहुत सारे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स बहुत ही पॉजिटिव वाइब भी देते हैं। ओके, चलो मैसेज पढ़ते हैं। तो you are not afraid to be silly with me, ठीक है, ओके।
You love unconditionally, बहुत प्यार करते हो। You lost track of time when we are together. <laughs> You are the first person I tell when things are good or bad. Okay, we know we can work things out together. You hold the key to my heart. And last message है I feel help when I am not with you. ठीक है, तो ये रही आज की रीडिंग, आपकी रीडिंग। I hope आप सबके साथ रेजोनेट की होगी, अच्छी भी लगी होगी। मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और इसी तरह खुश रहिए। बाय।